हुआ है गाइस वेल्कम बैक टू मैं चैनल कैसे हैं आप सभी लोग तो आज हमारे जो साथ के कलीग है अमीद भाई फिर इम्रान भाई और एक है सवर बक्षी जो हमारे बेंग बल्स है तो यह तिनों ने क्या है कि कार खरीदा तो उनकी जो कार खरीदने की खुशी में लोग मैं जा रहा हूं वहां पर रेस्टुरेंट के तरफ रहा है तो यहां पर आज हो इस लोकेशन से हम आपको पिक कर लेंगे पिर हां पर हम साथ में चलेंगे तो जो रेस्टुरेंट है वह डिसाइट नहीं हुआ है कि कौन से रेस्टुरेंट में जाएंगे तो चलते हैं ले यहां से आप एंटर करेंगे उसके बाद यह देखे स्टेर्स है यह आप इस्टेर से आप उपर चड़ सकते हैं उपर जाएंगे रेश्टुरेंट का व्यू शांदार है देखिए इतना साफ सुत्रा क्लीन लीनेस बहुत अच्छा है रेश्टुरेंट है देखिए आगे चलके भी दिखा दे रहाँ आपको आपर फूट बाकी बगड़ा सब कुछ है फोटोग्राफिक के लिए भी बहुत अच्छा है कुछ इस तरह का विव है सो गाइस इद मुबारक बहुत अच्छा लगा रेश्टुरेंट बहुत अच्छा है साफ सुत्राय क्लीन है यह मैं पोस्ट दे रहाँ थोड़ा सा और फिर हम जैसे खाने का शुरुवात किया तो खाना हमने शुरू किया पहले धही बेल पूरी से यह धही पूरी है तो श इंटेरियाल पर हेड है तो अलावन मान के चलिए दो हजार इकिस्सो पर हेड या मित भाई गोलगाप्पा खाते हुए और यह मैं गोलगाप्पा खाते हुए या ठूस्टे हुए बोलिये मुह देखिए मुह का साइज मेरा आपने बाप जाते है यह हमारे बिंगाली दादा है कोलकता से चेह हमारे माचल से शायद और ऑ एक भई है जो सावथ इंडियन है और यह आप देखिया कुछ मटर बगड़ा है यह देखिये यह आपका जो है चिकन कबाब, मटन कबाब, अपने लाइफ में चिकन कबाब खाया होगा, मटन कबाब खाया होगा, लेकिन फ्रूट कबाब, जो ग्रिल जो है, फ्रूट सलाट का जो ग्रिल है, वो आपने शाहिदी खाया होगा, यह देखिए यहाँ पर चिकन ग्रिल है, मटन ग्रिल है, नबे रियाल, 90 रियाल, और अनलिमिटेट खाना जो भी है, हम लग टोटल छे मंबर है, छे लोग गए थे, तो लग भग, पांसो, असी नबे, लग भग, छे सो रियाल के असपास, फ़रा, छे आदमी, छे सो रियाल के असपास, यह हमारे इमरान भाई है, काफी हैंसम है, काफी फिट भी है, और यह हमारे इमाचल से हैं यह भाई है, पॉल्ट कि लिए जा रहाँ, लिए जा रहाँ, अनलिमीटेड है, खाओ या रो किसने मना किया है, खाओ बस, यह मटन के पीस है, और यह है मतन पाया सूप मैं लेने की कुशिश कर रहा हूं पहली बार इस तरह की कर्ची यूज कर रहा हूं कभी सरके कर्ची नहीं कर पाया अमित भाही बोलते हैं कि ऐसे मत लोग ऐसे नहीं लेते हैं इसका लेने का सिस्टम अलग है पता नहीं यह प्रोफेशनल थोड़ी ह किया यह है मतन पाया सूप टेस्ट अच्छा है बहुत अच्छा है टेस्ट है यह थोड़ा सा पोस दे रहा हूं मैं और यहां पर यह खाने का सारा आइटेम है चिकन बिर्यानी मतन बिर्यानी जैसे दीखे लिखाई हुआ है बेंच बिर्यानी यह है बेंच बिर्यानी यह होगा कि दन ये नॉन वेज होकर चिकन दम बिर्यानी लेखे खोल कर दिखा रहा हूं और बाजो में अंडे भी है चाहित अंडे भी ले सकते हूं ये नॉन वेज आइटेंग भी है काफी सारे है ये आप देखिए इतना गरेंटी से बोल सकता हूं कि 90 रियाल जो है वो मोर दन इन अफ है और एक आदमी पूरा आइटम खतम करी नहीं सकता मतलब कुछ चीज़े ऐसा है कि आप दो तीन चीज़े खा के आपका पेट फूल हो जाएगा मन मार जाएगा कि और खाने का इच्छा ही नहीं करेगा ये पनीर भी है नॉन वेज ये वेज बटर गार्लिक कुछ तो है और नूडल्स मैंने नूडल भी टेस्ट किया था थोड़ा थोड़ा उच्छा डाल है डाल मकनी वगरा जो भी है काफी आइटम है पूरा आइटम टेस्ट कर पाना या खतम कर पाना इंपॉसिबल है ये मान के चला अगर मैंने 90 रेयल दिया है तो शायद ही मैंने 20-30 रेयल का ही खा पाया हूँगा मैं क्या हर कोई बंद ज्यादा कोई खाई नहीं पाते है अराबिक ब्रेड देखना है ये देखिए ये अराबिक ब्रेड है यहां की खासियत ये भी सूप आइटम है ये सलाद बार है देखिए सलाद के भी कितने तरह के टाइपस है शायद देखा हुआ ये देखिए इतने तरह के सलाद के टाइपस पहली बार मैं देख रहा हूँ अच्छा एक्सप्रियेंस है मतलब नाम भी नहीं पता ने पता है से उसे सलाद है आसा चीज़े और ऐसे सी चीज़े की सलाद में ना है आ करे कि घ्रतुन हुआ देखिए डिजर्ट मिठा में क्हाने के बाद और मीठा तो होना जाए ना मीठे में भी इतने सब आए पेजड़ी कि खेए फिर मैने ग 邁ब जामून देखा कंगी है यह व 시ाफ़ जामून मैंने देखा यह है यह देखे मैंने तो जादा कुछ खाया नहीं थोड़ा थोड़ा क्योंकि खाया यह है यह खाया नूडल्स कुछ पेश्ट्री वगड़ा खाया अमिद भाई को बोला के थोड़ा सा क्या है कि ग्रूफ सेलफी तो होना चाहिए और यह है सिकंजी अपने दिली में सिकंजी खाया होगा इंडिया में सिकंजी वगरा मिलता है यह कोल ट्रिंग सिकंजी फिर बर्फ वगरा डालके दिया हुआ है अच्छा टेस्ता और यह बहुत खासी अच्छा है इसको बोलते है काव आटी प्लीस सब्सक्राइब भाई चैनल